अस्सलाम वालेकुम and welcome to P4Provider YouTube channel. मेरा नाम है तनवीर और आज की वीडियो में हम बात करेंगे metamask wallet को लेकर। metamask wallet को कैसे यूज़ करते हैं, उसमें deposit कैसे करते हैं और अपने कॉइन्स को कैसे हम सिक्योर कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि आप डिसेंट्रलाइज वेबसाइट्स जो हैं, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज जो है, उनको कैसे आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि pancakeswap, Uniswap, one inch exchange और इस तरह की जो दूसरी डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है उनको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। metamask की कंप्लीट डिटेल जो है वो आपको आज की वीडियो में जानने का मौका मिलेगा और इसमें कैसे deposit withdraw करते हैं ये भी आपको आज की वीडियो में बताऊंगा। वीडियो अगर आपको पसंद आएगी तो इसे लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। metamask की अगर सिंपल डेफिनेशन बताऊं तो metamask एक क्रिप्टो करेंसी वॉलेट है कि जिसमें आप अपने क्रिप्टो करेंसीज को स्टोर कर सकते हो, जो कि इथीरियम नेटवर्क बेस्ड है या वो बाइनांस स्मार्ट चेन बेस्ड है और इस तरह की और भी यहाँ मेन नेट जो है वो आपको अवेलेबल हो जाते हैं कि जिन पर आप उनके रिगार्डिंग जो टोकन होते हैं वो आप यहाँ सेव कर सकते हैं। यहाँ आज की वीडियो में आपको इथीरियम मेन नेट के टोकन और B S C B E P twenty N के बाइनांस स्मार्ट चेन मेन नेट के टोकन जो है वो आपको सेव करना बताऊँगा। अब पाकिस्तान में मैं रहता हूँ और पाकिस्तान में अभी ये बात चल रही है कि क्रिप्टो करेंसी को बैन कर देंगे, तो उस सूरत हाल में आप कैसे टोकन को सेव करते हैं वो आपको बताऊंगा। अब metamask एक वॉलेट तो है ही जिसमें आप क्रिप्टो करेंसी स्टोर कर सकते हैं, लेकिन ये साथ ही साथ ब्रिज का भी काम करता है, यानी कि आप डिसेंट्रलाइज जो एक्सचेंजेस हैं उस पर आप अपना metamask wallet कनेक्ट करके ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। आपको कोई कॉइन बाय करना है या आपने कोई टोकन सेल करना है तो आप यहाँ इजीली कर सकते हैं, वो भी आपको आज की वीडियो में ही जानने का मौका मिलेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि metamask wallet को आप कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। metamask wallet को आप अपने कंप्यूटर, अपने लैपटॉप, अपने मोबाइल, एंड्रॉयड या एप्पल यूज़र है, आप कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हैं, हर जगह ये अवेलेबल है। एज एक्सटेंशन भी यूज यूज़ हो जाता है और एज एप्लीकेशन आपके एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, एप्पल यूज़र तो उसकी एप्लीकेशन के तौर पर भी ये यूज़ हो जाता है। यहाँ आपको मेरे मोबाइल की स्क्रीन नज़र आ रही होगी, यहाँ जो है वो मैंने गूगल पर सर्च किया है metamask और यहाँ टॉप पर एक वेबसाइट आ रही है एच टी टी पी एस, उसके बाद metamask dot I O, metamask dot I O की वेबसाइट से आपने इसको डाउनलोड करना है। तो यहाँ मैं इसको क्लिक कर देता हूँ फर्स्ट वेबसाइट को, तो यहाँ लिखा हुआ है डाउनलोड नाउ का बटन, आपने डाउनलोड नाउ के बटन पर क्लिक कर देना है। आपसे फिर पूछेगा कि आप कहाँ इसको इंस्टॉल करना चाह रहे हैं, क्रोम के ऊपर, आईओएस के ऊपर या एंड्रॉयड के ऊपर। मैं क्योंकि एंड्रॉयड यूज़र हूँ तो मैं एंड्रॉयड के ऊपर क्लिक करूँगा। एंड्रॉयड के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ इंस्टॉल metamask फॉर एंड्रॉयड का ऑप्शन आ रहा है, मैं इसके ऊपर क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लूँगा। ये डायरेक्टली ओपन हो जाएगा मेरे गूगल प्ले स्टोर के ऊपर। उसके बाद मैं इसको इंस्टॉल के बटन पर क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लूँगा। जब metamask wallet आपका इंस्टॉल हो जाएगा तो आपने इसको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डर जो है वो अलाउ नहीं करता कि हम metamask की जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो कर सकें, तो इसलिए मैं मोबाइल की स्क्रीन जो है वो कैमरे में रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझ आ सके।
तो यहाँ नीचे लिखा हुआ है गेट स्टार्टेड का बटन आपको नज़र आ रहा है, आपने गेट स्टार्टेड के बटन पर क्लिक करना है। आपके सामने यहाँ ऑप्शन आ जाएगा वॉलेट सेटअप का। आपने क्या करना है, यहाँ नीचे दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक आ रहा है इंपोर्ट यूजिंग स्ट्रीट फ्रेसेस यानी कि रिकवरी फ्रेसेस, और साथ में लिखा हुआ है क्रिएट अ न्यू वॉलेट। अगर आपने ऑलरेडी अपना अकाउंट बनाया हुआ है metamask का तो आप यहाँ से इंपोर्ट यूजिंग सीक्रेट फ्रेजेस से आप उसको ईजीली एक्सेस कर सकते हैं। ये मैं आगे जाकर आपको बताऊंगा। इसका आपको ये फ़ायदा रह जाता है कि अगर आपका मोबाइल गुम जाता है या आपका मोबाइल का डाटा लॉस हो जाता है या आपने अपने कंप्यूटर पर इंस्टॉल किया है और अपने मोबाइल पर करना चाहते हैं तो वो आप इजीली कर सकते हैं। तो ये मैं आगे जाकर आपको बताऊंगा कि आप इसको कैसे लॉगिन कर सकते हैं, यानी कि आपने अगर अपने रिकवरी फ्रेसेस लिख कर रखे हुए अपने पास और उधर से आप इसको अपने रिस्टोर करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। अभी हम यहाँ से बैक आ जाते हैं और यहाँ से क्रिएट अ न्यू वॉलेट के बटन पर हम क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा क्रिएट पासवर्ड का। आपने यहाँ अपना पासवर्ड जो है वो क्रिएट कर लेना है। न्यू पासवर्ड आपने स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखना है जिसमें आप अल्फ़ाबेट भी यूज़ करेंगे, अपने स्पेशल करेक्टर भी यूज़ करेंगे और नंबर्स भी यूज़ करेंगे। अल्फ़ाबेट कैपिटल भी लिखेंगे और स्मॉल भी लिखेंगे। यहाँ आपको नज़र आ रहा होगा कि मैंने meta one two three four five hash one two three four five meta रखा है और ये स्ट्रॉन्ग पासवर्ड है। इसमें मैंने स्मॉल अल्फ़ाबेट, कैपिटल अल्फ़ाबेट और उसके बाद मैंने नंबर्स और स्पेशल करेक्टर भी यूज़ किया है। आप स्पेशल करेक्टर एक से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा। उसके बाद लिखा हुआ है साइन इन विद बायोमेट्रिक, तो आप इसको कीजिएगा अगर आपके मोबाइल में फिंगरप्रिंट अलाउ है। उसके बाद I understand that Meta metamask can not recover this password for me, तो ये जो पासवर्ड है इसको आप कभी भी रिकवर नहीं कर पाएंगे, इसलिए आपने इसको जो है वो लाजमी तौर पर खुद ही देखना है और याद रखना है कि ये पासवर्ड आपने कौन सा रखा था, ताकि आपको वक्त पर ज़रूरत पड़ने पर आपको काम आ सके। उसके बाद आपने I understand के बटन पर क्लिक कर देना है, क्रिएट न्यू पासवर्ड के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ आपका वॉलेट जो है वो क्रिएट हो रहा होगा, यहाँ आपका वॉलेट जो है वो क्रिएट हो रहा है और यहाँ सिक्योर योर वॉलेट का ऑप्शन आ जाएगा। आपने यहाँ अपना वॉलेट जो है वो सिक्योर करना है, उसकी रिकवरी फ्रेजेस जो है वो बहुत एहतियात से आपने उसको सेव करना है। तो उसी का ट्यूटोरियल आपको यहाँ वीडियो की सूरत में भी मिल जाता है, आप इसको भी सुन सकते हैं। यहाँ इसकी वॉइस वगैरह सब कुछ नज़र आ रहा होता है, तो यहाँ से आप इसको भी देख सकते हैं। बाकी मैं भी बता देता हूँ। यहाँ स्टार्ट के बटन पर आप क्लिक करें, यहाँ मैनुअल आ जाता है कि आपने कैसे इसको सारा सेव करना है, सिक्योर करना है। आप इसको करेंगे स्टार्ट। स्टार्ट के बटन पर क्लिक करने के बाद आपने अपना अथेंटिक अपना फिंगरप्रिंट लगाकर इसको जो है वो ऑथेंटिकेट कर लेना है, ताकि जब भी आप इसको लॉगिन करना चाहें आपके फिंगरप्रिंट से लॉगिन हो जाए। उसके बाद यहाँ write down your secret phrases, तो यहाँ जो है वो ये सेंसिटिव डाटा है तो इसलिए इसने जो है वो उसको हाइड किया हुआ है। तो यहाँ अगेन आप व्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको ये नज़र आ रहे होंगे। क्योंकि ये मैं डेमो वॉलेट आपको बना के दिखा रहा हूँ तो इसलिए आप लोगों को मेरे ये रिकवरी फ्रेसेस नज़र आ रहे होंगे। तो यहाँ इस तरह के बारह वर्ड जो है आपको नज़र आएंगे, write down your secret recovery phrases. तो आपने किसी पेज पर इस तरह लिख लेने जैसे मैंने ये लिखे हुए हैं, ये किसी वो वैसे ही मैंने आपको डेमो के लिए लिख कर रखे ताकि आप लोग इसको देख सकें। तो आपने रिकवरी फ्रेसेस अपने पेज पर लिख कर इसको जो है वो नेक्स्ट कर देना है।
जब आप अपनी रिकवरी फ्रेजेस कम्प्लीटली लिख लेंगे और कहीं ऐसे पेज पर लिख के रखेंगे जिसको आप बाद में सेव कर सकें, तो उसके बाद आपने इसको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद वो आपसे कंफर्मेशन करवाएगा और पूछेगा कि आप जो है वो अपने रिकवरी फ्रेजेस जो है वो जहाँ आपने लिखे हैं वहाँ से बारी बारी जो है वो यहाँ से याद करें और उसको उसी तरतीब के साथ लिख दें जैसे आपको पहले शो करवाए गए थे। फर्स्ट वर्ड पर आपने फर्स्ट वर्ड जो है वो नीचे से सिलेक्ट कर लेना, यहाँ आपको नज़र आ रहा होगा। तो इसी तरह आपने बारी बारी जो है वो सारे वर्ड जो है यहाँ से सिलेक्ट करने हैं। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ मैंने सारे रिकवरी फ्रेजेस जो हैं वो राइट डाउन कर दिए हैं और यहाँ देखें सक्सेस का नीचे वो लिखा हुआ भी ऑप्शन आ गया। उसके बाद आपने कंप्लीट बैकअप के बटन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ कंग्रेचुलेशंस का मैसेज आ जाएगा कि आपने जो है वो अपना वॉलेट जो है उसको कम्प्लीटली प्रोटेक्ट कर लिया। उसके बाद आपने यहाँ जो है वो डन कर लेना है और यहाँ आपके पास कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा और आपका वॉलेट जो है वो यहाँ क्रिएट हो चुका है। आपका वॉलेट यहाँ बन चुका होगा और आपके सामने जो टॉप पर आप देखेंगे कि वॉलेट इथेरियम मेन नेट का जो वॉलेट आपका बन चुका है। यहाँ आपको जो है वो यहाँ एक आपको एड्रेस नज़र आ रहा होगा जिसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली कॉपी हो जाएगा। ये इथेरियम E R C twenty based token जो है उस पर आप स्टोर कर सकते हैं। जो भी आपके Ethereum E R C twenty based token बने हुए हैं वो सारे के सारे आप इस metamask wallet में ए टू जी सभी टोकन जो है यहाँ आप इसमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं और सिक्योर कर सकते हैं। अब यहाँ हम आज की वीडियो में बात करेंगे pancakeswap को लेकर, जो कि एक डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है और यहाँ बी एस सी यानी कि B E P twenty token जो है उसमें बनते हैं और उसमें जो है वो ट्रांजैक्शंस वगैरह भी होती हैं। तो pancakeswap जो है वो ये एक डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है जो कि आपको B E P twenty tokens के ऊपर ट्रेड करने का जो है वो फैसिलिटी देती है। तो आप जो है वो उसको कैसे यूज़ करेंगे ये भी आपको पता चल जाएगा और metamask wallet में आप कैसे डिपॉजिट और withdraw करेंगे वो भी आपको आज की वीडियो में बता दूंगा। और आज की एक्सचेंज जो इसके साथ यूज़ करेंगे वो है Binance एक्सचेंज। आपने अगर Binance एक्सचेंज में अपने टोकन रखे हैं और वो B E P twenty based token है या E R C twenty based token है तो आप आज की वीडियो में ये भी सीख पाएंगे कि उनको कैसे metamask wallet में लाना है और metamask wallet से कैसे जो है वापस उनको ट्रांसफ़र करना है। यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड टॉप पर आपको तीन लाइनें नज़र आती हैं, उस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ आपको ब्राउज़र का ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ ब्राउज़र के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस होंगे। आप यहाँ से जो है वो डिसेंट्रलाइज फाइनेंस और डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस का ऑप्शन है, आप डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पर क्लिक करेंगे तो जितनी भी डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस यहाँ अवेलेबल हैं वो आपको नज़र आ जाएंगी। इसके अलावा जो यहाँ नहीं अवेलेबल उसको भी आप सर्च कर सकते हैं। तो मैं यहाँ जो है वो नीचे सर्च का ऑप्शन है सबसे लास्ट पर, उसके ऊपर क्लिक करके pancakeswap को यहाँ से सर्च करूँगा, पैन। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरे पास pancakeswap के दो वेबसाइट्स यहाँ नज़र आ रही हैं। यहाँ pancakeswap डॉट फाइनेंस जो है वो रियल वाली वेबसाइट है और डॉट कॉम जो है वो फेक वेबसाइट है। आपने जब भी pancakeswap को यूज़ करना है आपने डोमेन उसकी लाजमी चेक करनी है और चेक करना है कि एच टी टी पी एस उसके साथ लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ ये प्रोटोकॉल। तो आपने pancakeswap डॉट फाइनेंस को ओपन करना है, यहाँ सबसे ऊपर वाला लिंक नज़र आ रहा है, कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि pancakeswap डॉट फाइनेंस की जो वेबसाइट है वो इथीरियम मेन नेटवर्क के ऊपर चल रही है। तो pancakeswap जो है वो Binance smart chain blockchain को जो सपोर्ट करती है। तो हम यहाँ जब जैसे ही कनेक्ट वॉलेट के बटन पर क्लिक करेंगे ये ऑटोमेटिकली बी ई पी ट्वेंटी को सिलेक्ट कर लेगा, यानी कि बी एस सी मेन नेट जो है वो क्रिएट हो जाएगा। यहाँ से आपने जैसे कनेक्ट वॉलेट के बटन पर क्लिक करना है आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे डिफरेंट वॉलेट के। हमने metamask ऑलरेडी बनाया हुआ है तो यहाँ metamask को क्लिक करेंगे। उसके बाद वो पूछ रहा है कनेक्ट टू दिस साइट कि आप वाकई इस साइट से कनेक्ट करना चाहते हैं, आपने इसको कंफर्म कर देना है कनेक्ट के बटन पर क्लिक करके। तो यहाँ से वो देखें, अब आपको वो पूछ रहा है कि allow this site to add a network, कि आप जो है वो इस साइट को अलाउ कर रहे हैं कि हमारे वॉलेट में वो एक नेटवर्क जो है उसको ऐड कर दे जो कि Binance smart chain main net है। तो यहाँ से आपने इसको अप्रूव कर देना है। अप्रूव करने से ये होगा कि न्यू नेटवर्क जो है वो आपके वॉलेट में ऐड हो जाएगा, जिससे में Binance स्मार्ट चेन नेटवर्क है, और इससे हमें जो है वो फैसिलिटी मिल जाएगी कि हम जितने भी B E P twenty token है उन सबको यहाँ ऐड कर पाएंगे। तो यहाँ अब आपको नज़र आ रहा होगा कि ये ऊपर सबसे ऊपर जो है वो Binance smart chain main net लिखा हुआ आ गया है और साथ ही हमारा वॉलेट जो है वो कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ जो है वो pancakeswap पर आप कैसे ट्रेड कर सकते हैं ये भी आपको बता देता हूँ। यहाँ सबसे नीचे आप देखें pancakeswap की वेबसाइट पर आपको ट्रेड का ऑप्शन मिल रहा है सबसे नीचे वाली साइड पर। आपने यहाँ ट्रेड के बटन पर क्लिक करना है तो यहाँ आपके पास दो ऑप्शन आ जाते हैं, एक्सचेंज के और लिक्विडिटी के। आपने एक्सचेंज के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आप कोई भी टोकन जो है वो यहाँ एक्सचेंज कर सकते हैं। यहाँ आप देखें बी एन बी है और pancakeswap का अपना केक टोकन है। अगर आप जो है वो यहाँ कोई और टोकन लाना चाह रहे हैं और उसको जो है वो यहाँ परचेज़ करना चाह रहे हैं, जैसे न्यूली टोकन जो लॉन्च होते हैं वो यहाँ अवेलेबल नहीं होते, pancakeswap की लिस्ट में आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो आपने क्या करना है, कॉइन मार्केट कैप में जाना है या कोई भी आप उनका जो कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है उसको कॉपी कर लेना है। अब जैसे कि सपोज कर लें मैं बेबी डॉज कॉइन जो है उसको बाय करना चाहता हूँ pancakeswap पर, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ कॉइन मार्केट कैप पर इसको सर्च कर लूँगा। अगर ये अवेलेबल है तो यहाँ कॉन्ट्रैक्ट्स के ऑप्शन में जाकर यहाँ एरो पर क्लिक करूँगा और यहाँ दो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो नज़र आ रहे हैं, एक इथीरियम बेस्ड है और एक Binance smart chain B E P twenty वाला है। तो जो Binance smart chain B E P twenty वाला है इसको मैं यहाँ से कर लूँगा कॉपी, और कॉपी करने के बाद मैं जाऊँगा वापस अपने वॉलेट के ऊपर। वॉलेट के अंदर जाने के बाद यहाँ मैं केक के बटन पर सेलेक्ट करके यहाँ जो है वो उस एड्रेस को पेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ देखिए बेबी डॉज कॉइन जो है वो यहाँ नज़र आ गया। यहाँ से आपने इसको इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करेंगे तो ये आपके वॉलेट में सेव हो जाएगा और आप जो है वो ज़रूरत पड़ने पर इसको देख भी सकेंगे। यहाँ I understand के बटन पर आपने क्लिक कर देना और इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करेंगे उसके बाद आपके पास बी एन बी टोकन होने चाहिए, बी एन बी यानी कि स्मार्ट चेन टोकन आपके पास होने चाहिए, जिससे आप जो है वो इसको बाय कर सकते हैं अमाउंट लिख कर, और आपके पास जो है वो ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। उसके बाद आपने जो है वो वापस आ जाना है अपने वॉलेट के ऊपर। वॉलेट में आएंगे तो यहाँ आप सबसे टॉप पर देख सकते हैं कि अभी Binance smart chain mainnet हमारे पास ओपन हो चुका है।
आप यहाँ से जो इथीरियम मेन नेटवर्क को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ आपको एक चीज़ कॉमन लग रही होगी, वो है इनके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस। यहाँ इथीरियम मेन नेटवर्क का एड्रेस, जो कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है वो भी यहाँ एफ ई फाइव लिखा हुआ, नाइन ई फाइव लास्ट पे आपको नज़र आ रहा है। इसी तरह अगर आप Binance smart chain main network के wallet address पर जाते हैं तो वो भी सेम है नाइन ई फाइव, ठीक है। तो ये इनका एड्रेस जो है वो सेम ही है, बट इनका जो नेटवर्क है वो अलग-अलग होगा। तो आपने वही टोकन इधर जो है वो deposit करने हैं जो B E P twenty main net पर हो या E R C twenty main network हो। ऐसा नहीं होगा कि आप ई आर सी वालों को जो है वो बी ई पी ट्वेंटी पर भेज दें और B E P twenty based token को ई आर सी ट्वेंटी पर आप भेज दें, इस तरह आपकी ट्रांजैक्शन जो है वो फेल हो जाएगी। अब यहाँ आपने अगर कोई टोकन बाय किया, जैसे कि मैंने बेबी डॉज कॉइन आपको बताया है, तो आपने उसको यहाँ जो है वो मैनुअली इंपोर्ट भी कर लेना है अपने वॉलेट के ऊपर कि उसके स्टैट्स जो है वो आपको शो होंगे। तो यहाँ इंपोर्ट का बटन आपको नज़र आ रहा है, don't see your token वो पूछ रहे हैं, तो यहाँ से उसको आप मैनुअली इंपोर्ट कर लें। यहाँ आपने सिंपली उसका कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस पेस्ट करना है, यहाँ वो खुद ही जो है वो टोकन सिंबल ऐड कर लेगा। कुछ कुछ सेकंड्स बाद आपने इसको इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करेंगे तो वो आपके metamask wallet की मेन सेक्शन में जो शो हो जाएगा कि आपके पास वो टोकन कितने हैं। अब यहाँ ज़रूरी नहीं है कि आपको यहाँ इसका जो है वो लोगो नज़र आए, समटाइम यहाँ आपको लोगो नज़र भी आ रहा होता है, समटाइम आपको लोगो नहीं भी नज़र आ रहा होता। अब यहाँ बात कर लेते हैं कि आपने इसमें withdraw, deposit और withdraw कैसे करने हैं टोकन्स। तो यहाँ आपको सबसे टॉप पर आपको नज़र आ रहा है कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस, आपने इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए पब्लिक एड्रेस is copied, और सेकंड ऑप्शन आपके पास है यहाँ रिसीव का एक ऑप्शन बटन लिखा हुआ है। आपने रिसीव के बटन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके पास क्यू आर कोड आ जाएगा और साथ ही उसके नीचे जो है वो कॉपी करने का बटन आ रहा है, अपना wallet address copy करने का। और इसको आप कॉपी करने के बाद Binance exchange पर जाएंगे, उसके वॉलेट के सेक्शन पर जाएंगे। Binance exchange पर जाने के बाद आपने यहाँ withdraw के बटन पर क्लिक करना है, यहाँ से आपने कॉइन सेलेक्ट करना है B N B, B E P twenty से इसको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ सबसे पहले आपने एड्रेस जो कॉपी किया हुआ था उसको यहाँ आपने पेस्ट कर देना है और उसके बाद आपने नेटवर्क जो है वो बी ई पी ट्वेंटी सेलेक्ट करना है। यहाँ दो नेटवर्क ऑप्शन आ रहे हैं, बी ई पी टू और बी ई पी ट्वेंटी। आपने बी ई पी ट्वेंटी वाला करना है। बी ई पी ट्वेंटी कर लेंगे, कंफर्म करेंगे, उसके बाद आपने अमाउंट लिखनी है जितनी भी आप इसमें deposit करना चाह रहे हैं और इसको जो है वो आपने withdraw के बटन पर क्लिक करना है। withdraw करेंगे आपके उस वॉलेट में आ जाएंगे। अब यहाँ आपके पास बी एन बी टोकन जो है वो आ चुके हैं। मैंने अपना वॉलेट जो है वो रियल वाला यहाँ लॉगिन कर लिया है ताकि आपको यहाँ से withdraw करना बता सकूँ। withdraw करने के लिए आपने यहाँ जो deposit किया है उसको सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप उसको सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि मेरे पास बी एन बी टोकन है, आपको नज़र भी आ रहे हैं, यहाँ से हम इसको सेंड का बटन आपको नज़र आ रहा है, आपने सेंड के बटन पर क्लिक करना है। यहाँ आपने पब्लिक एड्रेस अपनी सेंट्रलाइज एक्सचेंज का, Binance है, हुबी ग्लोबल है, कू कॉइन है, कोई भी एक्सचेंज आपकी, उसका एड्रेस आपने यहाँ डालना है जो कि B E P twenty chain को सपोर्ट करता हो, B E P twenty Binance smart chain block chain को। फिर रिपीट कर रहा हूँ, बी ई पी ट्वेंटी आपने उसको यहाँ डालना है और उसके बाद आपने इसको ट्रांसफ़र के बटन पर क्लिक कर देना है। I hope कि आपको जो है वो इतनी सी बात समझ आ गई होगी। मैं यहाँ जो है वो आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ देखें, मैंने अपना जो है वो यहाँ दूसरे वॉलेट का, जो कि मेरा यही metamask का वॉलेट है, उसका यहाँ सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ देखिए नेक्स्ट का बटन है। उसके बाद आपने यहाँ बताना है कि कितने बी एन बी आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। अब यहाँ से कोई और भी कॉइन सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास क्योंकि अभी बी एन बी है तो हम बी एन बी को यहाँ टाइप कर सकते हैं। वन बी एन बी करना चाहते हैं, टू बी एन बी करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट का बटन आ जाएगा, वो फिर आपको बताएगा कि आप वन बी एन बी की ट्रांजैक्शन करने के लिए एस्टिमेटेड गैस फीस जो है वो इतनी लगेगी, zero point zero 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 one one. तो आपने यहाँ जैसे ही सेंड के बटन पर क्लिक करना है, ये सेंड हो जानी है। अब यहाँ जो है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपका अगर वॉलेट जो है उसको अनइंस्टॉल कर दिया है या आपका मोबाइल गुम गया है, आपके पास अगर ये रिकवरी फ्रेसेस जो हैं आपके पास सेव हैं, तो आप अपने वॉलेट को कैसे रीसेट कर सकते हैं। आपको कुछ भी नहीं, आपने अगर अपने टोकन स्टोर कर लिए हैं इसके अंदर तो आप इवन की एप्लीकेशन डिलीट भी कर सकते हैं और सिर्फ आपने ये रिकवरी फ्रेसेस वाला ये पेज जो है इसको संभाल के रखना है। यही आपकी जो है वो सिक्योरिटी है और यही आपका सारा डाटा जो है वो सेफ रखेगी। बेशक वो दस साल गुजर जाएं, बीस साल गुजर जाएं, आपका डाटा जो है सिक्योर रहेगा, आपके टोकन जो है सिक्योर रहेंगे। और यहाँ जो है वो आपने गेट स्टार्टेड के बटन पर क्लिक करना है। आप जब रिस्टोर करने लगेंगे, एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, गेट स्टार्टेड के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये दो ऑप्शन आ रहे होंगे। यहाँ आपको नज़र आ रहा है import using secret recovery phrase, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने यहाँ इंपोर्ट फ्रॉम सीड का बटन आ रहा है। आपने यहाँ जो है वो ये वर्ड्स लिखने स्टार्ट करने हैं। यहाँ शो का बटन आप सेलेक्ट कर लीजिएगा और बारी बारी सारे वर्ड जो है वो लिखने हैं। आपने फर्स्ट वर्ड पहले लिखना है, जैसे कि पहला वर्ड स्टाफ था, फिर मैं स्टेप स्पेस दूंगा, फिर हॉबी है, फिर स्पेस दूंगा, फिर ग्रांट, फिर स्पेस। आपने हर वर्ड के बाद स्पेस देनी है और स्पेलिंग जो है वो बिल्कुल करेक्ट लिखने हैं और तरतीब से लिखनी है ये सारी चीज़, first, second, third, fourth, fifth, इस तरह आपने जो है वो बारी बारी हर वर्ड जो है वो यहाँ लिख देना है। जब आप ट्वेल्व वर्ड्स कंप्लीट लिख लेंगे उसके बाद आपने अपना पासवर्ड जो है वो नया क्रिएट करना है। पीछे वाला अगर आपको याद नहीं रहा जो आपने रखा था, कोई मसले वाली बात नहीं है, आपने सिर्फ ये रिकवरी फ्रेसेस याद रखने थे। न्यू पासवर्ड आप अगेन जो है वो क्रिएट करेंगे, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि आपने कैपिटल, स्मॉल और नंबर्स जो हैं वो लाजमी इसमें इंक्लूड करने हैं। तो मैं अगेन वही पासवर्ड जो है वो रिपीट करके दिखा रहा हूँ आपको, ताकि आप लोगों को समझ आ जाए कि पासवर्ड कैसे लिखते हैं। ठीक है, पासवर्ड लिखने के बाद आपने साइन विद बायोमेट्रिक का बटन आपको नज़र आया, इसको आप क्लिक कर सकते हैं और इंपोर्ट के बटन पर आपने क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने इंपोर्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। आपने जो भी वर्ड्स लिखने हैं रिकवरी फ्रेसेस के, अगेन रिपीट कर दूँ, आपने उनकी में स्पेस दे देनी है। First word space, first word, second word, third word space, fourth word space, इस तरह आपने हर वर्ड के बाद जो है स्पेस देनी है। तो यहाँ देखिए welcome to your new wallet, यानी कि हमने जो वो यहाँ वॉलेट इंपोर्ट कर लिया है। यहाँ आप देख रहे हैं कि मेरी ऑलरेडी यहाँ कुछ इन्वेस्टमेंट पड़ी हुई है। मैंने यहाँ बी एन बी टोकन और B E P twenty token जो है मैंने मेजोरिटी में जो है यहाँ सेव किए हुए हैं। तो यहाँ मैं इनको बारी बारी इंपोर्ट कर लूँगा यूजिंग उनका कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस यहाँ यूज़ करते हुए मैनुअली इंपोर्ट करूँगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरा जो है वो Binance smart chain main net पर भी अकाउंट बना हुआ है और इथीरियम मेन नेटवर्क पर भी बना हुआ है। इनका आप एड्रेस देख रहे हैं, इनका एड्रेस जो यहाँ सेम नज़र आ रहा है। तो इस तरह जो है वो अपना वॉलेट जो है वो metamask पर बना सकते हैं, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस को यूज़ कर सकते हैं, deposit withdraw centralise exchanges के लिए आप कर सकते हैं और अपने टोकन जो है वो सेव कर सकते हैं। I hope कि आपको ये ट्यूटोरियल जो है वो पसंद आया होगा। इस तरह का ट्यूटोरियल I think कि आपने पहले नहीं देखा होगा कि आपको यहाँ जो है वो metamask की all A to Z detail जो है वो दी गई हो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, मुझे अप्रिशिएशन मिलेगी। और आपने चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करना है, दूसरों को भी बताना है कि सब इस चैनल को देखें और इस चैनल से सीखना स्टार्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।